आज के समाचारों में सबसे पहले एक विशेश समाचार राजनीती के बदलते हुए दौर में तरह तरह के बरिवर्तन हो रहे हैं आज MP उजला ठाकुर को पार्टी हाई कमान ने प्रदेश कमेटी का प्रेजडेंट न्युक्त कर दिया है जबकि पार्टी के सीनियर वेमबर्स और इस कुरसी के उम्मीदवार बलभधर सिंग को इस कुरसी से हाथ धोना पड़ा है हाई कमान का मानना है कि पार्टी को मजबूत बनाने के लिए उजला ठाकुर ही पूरी तरह से सक्षम है आज उजला ठाकुर ने दिल्ली में इस पद का कारेभार सभाल लिया है इसके अलावा तुम्राइचलेशन्स विशाल मुबार्ट तुने भी हो और आप थैंक्स कितनी अजीब बात है ना विशाल कल तक हम सब एक साथ कॉलेज में पढ़ा करते थे और आज उचला कितनी फेमिस होगी है वी ने इसमें अजीब बात कहा है यह पर इसकी महनत को नितिया है वो हमेशा आगे बढ़ना चाहती थी इसलिए आज सबसे आगे है तो हम भी तो आगे पढ़े हैं निशाल हाँ तुम्हें एक पत्नी बन गई हो और मैं एक पत्ती, क्यों होगी होगी लेकिन विशाल तुम्हें नहीं रगता कि उजला के इस पोस्ट से सबसीदा आखा हमारा है वो, कम ओन विदू तुम कितनी मतलबी हो हरवक अपना फायदा सोचती हो कभी-कभी किसी और का फायदा भी सोच लिया करो एन वगता भी डाउत? प्रेस्ट मैं, हमारे बीच में क्या फायदा हो सकताने में? क्या बादी विशाल? भोगत रोमांटिक हो अँग? कि आश्ट व्लगिए क्यों सुंधर है जनाब का इरादा क्या है? शिलाल उस इरादा डान्स का है Okay, so let's dance. Let's dance. जी, हमलावर का नाम था जग्दीश राओ. डब्राल साप की कमपिनी के लेबर युनियोन का इक मेंबर थावो. जो, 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 विशाल दब्राल इस नाट इन्वल्ट. यह ख़बार वालीवी, अधारत में साविथ हो जाने के बाद भी? विचारा विशाल, क्या-का सहना पड़े कर लेगे? नमस्कार अलताब भाई अपड़ी लंबी ओम्रे तुमारी क्यों? लगता है मेरी बात हो रही थी कैसे है विशाल? अब फाइन, कुरू राजुलेशन्स पार्टी की प्रदेश के मेटे की अधिक्षा बनने पर थैंक्यू बड़ा में एक्स्रेमली सॉरी जिस आद्मी ने तुम पर हमला किया वो हमारी कंपनी का एक यूनियन मेंबर है इस नोट यूर फॉल्ट विशाल लेबर यूनियन और डबराल साब की पेले से एन बन थी और उसी समय पारलोमेंट में हमारा ऐसा बलपास होने जारा था जिससे सबसे बड़ा नुकसान तुमको और डबराल साब को होता और इसी का फाइदा उठाया चर्थी श्राव ने अपनी आपसी दुश्मनी निकालने के लिए मुझ पर हमला करवाया यह जानते हुए कि पुलीस का सबसे पहला शक जायओ को तुमपर और डबराल साथ पर और इससे तुम्हारे खांदान की बद्नामी होगी खेर जाने दो यह सब बातों को आओ बैठाँ किशोरी चाह लेके आना पुझ जला वह दूसरे कातिल का कुछ पता चला विशाल पुलीस तफ्तीश कर रही है दिखिन अभी तक किसी नतीजे पर नहीं पहुंची क्यों कातिल कॉन था और इसने उजला पर हमला क्यों किया एक्स्क्यूज में हाड़ जी यहाँ मीटिंग इसी वक्त? ठीक है आतो हम बस पंदरा मिनट में जी यहाँ कोई नया प्राप्लम? वो तो वहाँ जाकी बना चलेगा मैं चलू जाए फिर किसी वक्त जल्दी में बतुरी उशिला, उशिला बेटी, क्या हुआ? उशिला, उशिला यह ओड़ा? उशिला, उशिला यह ओड़ा? मैं आप्ड़ा मेरे कहल से सफफर में सफफर के वज़े से थकान आ गई है मैं डॉक्टर को बलाता हूँ नो, आल बी ओके, रिली उशिला आगे तवेत और खराब हो सकती यह दॉक्टर को बला लेते है यह उलताब भाई हलो डॉक्टर गोश विशाल टप्रालियो अब मैडम उचला ठाकर के खर फॉरन आजाई है उनकी तवित खराब है जी हाँ, जल्दी थैंक्स थैंक्यू विशाल बड़ वासंट नैसरी यू गो नहीं मेहीं रुकता हूँ ड़, ड़ अंतसार कर रहोंगे तुम जाओ आल बी फाइन शो ओके, अलकोली लेटा ठेक्ड के बड़ अलतफ मही आज की मीटिंग तुम अराम कर पाशी इस वक्तुम्हे आराम की जर्वत है तुम मीटिंगो भूल जाओ पर अलतफ मही बोलानों जाओ मीटिंग में अटेंड कर लोगा मुचिला, इंदर को बलुआँ क्या? नहीं, उसकी जरुरत नहीं है, डॉक्टर तो हाई रहना आज की मीटिंग में अटेंड कर लेता हूं नहीं. काँeln, डिए याँ. आज, बैट्टो, बैटो. अज़िए, डिए? अपैले से बैखतर हूं. डिएड आपने अचानक क्याया को है? कोई काम? बैटो, इसमें हमारी मुलाकत हमेशा काम के तैती हो, आम ऐसे नहीं मिल सकते हैं? नहीं डाइड, बेटा हूँ आपका, हुखम कीजिया हाजर हो जाओंगा बेटे, ड्रिंक नहीं बनाओ गए नहीं डाइड, आपको तो वैसे ही पीना मना है और मैं अकेले पीता नहीं हूँ मैं सोच रहा था कि एक हाथ दिंक तुम लेते तो तो चार बाते आऊ नहीं हो सकती थी डैड, हम बिना दिंके भी बात कर सकते हैं, अब शुरू कीजे बड़े, पार्लेमेंट में उज्यला का बिल पास होने के बावजूद नदी की नारे से अपना केमिकल प्लाइन्ट ना हटाने की जित पर मैं अड़ा हुआ था फिर जब मैंने ठंडे और खुले दिमाग से सोचा तो मुझे महसूस हुआ कि जो मैं करने जा रहा हूँ और सही नहीं है, गलत है देखो बड़े, आज तक जो हुआ है उसके लिए ना मैं तुम्हें जिम्मेदार ठहराना चाहता हूँ ना किसी और को अनफॉर्चनेटली ये उज्जला पर जो कातिलाना हमला हुआ उसका गुनेगार हमारी कमपनी का जिम्पलॉई था उसका इलजाम भी मैं अपने सर लेने के लिए तयार हूँ बैड़ा, क्या ऐसा नहीं हो सकता कि हम सारे गिलेशी कोई छोड़कर अपना बाब बेटे कारिश्टा फिर्स्यनी भाएं क्यों नहीं हो सकता, डैड? लेकि नहीं बताए, डैड, अपने फैसला क्या किया है? यही कि केमिकल प्लाण्ट की जगए लिए मरजए के मताबिख हम वहां कौटेज इंडिस्टी लागाएंगे और उस कौटेज इंडिस्टी में मैंनेजिंग डिरेक्टर तूम होगी मुझे खुशी है डाड आपने ये फैसला किया है और मैं आपकी इस इंडस्ट्री में मैंनेजिंग डिरेक्टर के हैसियत से काम भी करूँगा लेकिन डाड मेरी कुछ शर्ते हैं कैसे शर्ते हैं डाड मेरी पहली शर्त ये है कि आपकी इस इंडस्ट्री को बहतर डंग से चलाने के लिए मुझे कोई भी फैसला करने की पूरी आजादी होगी और इसमें आपकी या किसी और की कोई दखल अंदाजी नहीं होगी दूसरी शर्त यह है डैड कि आपकी इंडस्ट्री में काम करने वाले हर वर्क को फिनाशनल सिक्योरिटी, मेडिकल एड, फ्री लंच और बागी सब फिसलिटीज होगी और डैड मेरी तीसरी शर्त यह है कि हमारी कंपनी के प्रॉफिट्स में सारे वरकर बराबर के हिस्सेदार होगे और उन्हें उनके हिस्से का प्रॉफिट्स फंड ग्रैच्योटी और बोनस वक्त पे मिलेगा ताकि हमारी कंपनी की पॉलिसी से दुखी होकर कोई भी वरकर आइंदा उजिला जैसी समात सिविका पे जान लेवा हमला ना कर सके अब भी एटा, मुझे तुम्हारी तमाम शर्तें मन्सुखें, ताकि यहां जोगे, मुभारको, आप माँ पनने वाली हैं अडवानी पूरी तरह शर्तें तैय हो जाने के बाद ही किसी बिजनेस में आपक्ता आउता है बने डाले अब तुम्हारे मामले में मैं बहुत सी शर्तें भूल जाने को तैयार वैसे तुम्हारी प्रोपोजर मुझे पसंदाए, इसमें प्रॉफिटी प्रॉफिट है अडवानी साहब, जिस बिजनस में 100% प्रॉफिट ना हूँ, वो बिजनस बिजनस ही कहा है वैल जो बिजनस आप मेरे साथ करने जा रहे हैं, मिस्ट अडवानी, उसमें फाइनाशल प्रॉफिट के अलावा और बहुत फायदे हो सकते हैं आपके, और कौन-कौन से फायदे विजनस बिजनस किया भी तो तो आप खुद अन्दाज़ा लगा सकते हैं कि एक एड एजनसी ने पैसो के अलावा आपके और क्या-क्या फायदे हो सकते हैं वहाँ, इक्साइटिंग वाई दिवे विनी डालेगे इस प्रोजेक्ट का बजट कितना है? पाजेट, टू, तू अनाफ क्रोर्स इतनी मामूली सी रकम तो, तुम्हारा ससूर धर्मराज डबडार भी तुम्हें दे सकता है आँ, मिस्ट अडवानी मैं अपने कर्या में नहीं अपने पती नहीं ससूर की हर्प लेना चाहती हूं क्यूंकि मैं अपने पहचान, खुद खूप बनाना जानती हूं खुदार उडाले, गुड़, अगर तुम्हें अडवानी को पहचान दिया है, तो अडवानी भी तुम्हारी पहचान बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ रखेगा बस अपने कियोगए वाइब हैं मुझसे जो हैं वो याद रखता है और अगली में अपना प्रोजेक्ट्ट्रा फ़स्तोर्मेंट्स मुझस देजाना? धेख्या है, विख्या है. विख्या है. अपुद्धा. अपुद्धा, अपुद्धा, अपुद्धा. हलो, आश्यर माजी बोलिए, आप गये ते फैक्ट्री में, क्या बात हुई? ओके, ओके, और वरकर्स, सब ठीक है. ओके, तो कल सुबह बात करते हैं, दस बजे. राइट, यॉ कॉल मी. बाई. है विशाल. है. बहुत खुछ दिख रहे हैं, क्या बात है? खुछ हूँ, पुछ हो क्यों? क्यों? सेल्फ आइडेंटिटी की राह में, अज मेरी पहली काम्यावी है. अच्छा, इसका मतलग है? विशाल, जो प्रोजेक्ट में फैनाइसर के सामने रखा था, तो इसे पसंद आ गया है. और यॉसे पसंद आ गया है. विन्यु, मैंने जानता, सेल्फ सेंटेड होकर तुम सेल्फ आइडेंटिटी पाने की राह में कितनी आगे बढ़ चुकी हो. पर इसमा जरूर कहूंगा, किसी भी रह में कोई कदम रखने से पहले, सेल्फ रेलाइज़ेशन बट जरूरी है. सेल्फ रेलाइज़ेशन, जरूरी है? विशाल, तुम्हे हो ना हो, मुझे अपने आपर पूरा यकीन है. हैर, मेरी भी दैज से बात हुए थी आज. क्या कहते हैं भू? कि अगरीड कि उनके प्रोजेक्ट में उनकी कोई दखल अंदाजी नहीं होगी. तो इसका मतलब तुम खादी, कैंडू, अगरबत्ती, मार्चस पनाओगे. विशाल, वोट दो रहा है? विशाल, मेरा काम वज़ पिछोड़ दो. प्लीज चुन्सेटरेट अन्यों वर्क. अगे. यह क्या हो गया है? मैं किस उलजण में उलजगई हूं? एक तरफ मैंनी ही, देश की बढ़ती हुई आबादी को रोखने की बात के ही है. और दूसरी तरफ, इंदर का प्यार है, जो मेरा हिस्सा बनकर पनब रहे मुझ में. मैं उस बच्चे को जनम दू या नहीं? दोनों ही मेरे अपने हैं. मैं किस के साथ न्याय करूं? आखिर क्या करूं मैं? क्या करूं? क्या करूं? बहुत परिशान लग रहे हैं. नहीं, यूवी, पैठे-पैठे गुट्स सोच रही थी. सोच रही थी घर के बारे हैं या भार के बारे हैं? दोनों ही. दोनों ही थो अपने ही हैं. और यह दोनों अपने हमेशा बढ़के रह जाते हैं. इसलिए हमेशा परेशानी नेती हैं तुमको. चोड़ो भी उजला. तुम्हें पता है तुम्हें परेशान देखकर मुझे कितना दोख होता है? अधर तुम्हेरा पती हैं कोई पतर तो नहीं? इसलिए अधर. तुम्हें चोड़ो, अधर चोड़ो, भाईया का फोन आया था? सब ठीक तो है? सब ठीक है, वह जशन मनाया जा रहा है? भाभी चौदा साल बाद माह बनने वाली है? 14 साल तक भाईया और भाभी बहुत निराज रहे हैं बड़ो, अधर चौदा साल बाभी के खुशी, बाभी के खुशी और हाथ में एक चोड़ा सा प्यारा सा क्या बाद है? ये ख़ब सुनके तुम्हें कुशी नहीं नहीं? नहीं, अंदर ऐसी कोई बात नहीं है अच्छा, वो परेशानी, परेशानी फॉस परेशानी का क्या हाल है? क्यों नहीं कुछ दिन गाउं गूमाए? जरूर चुटा सा जरूर क्या करे इस परेशानी का हसदो? इस बाद बाद परेक्त? आत्मा राम इस वक्त जैसे हालाद चल रहे हैं उसका यही तकाजा है कि मैं पाल्टी की कोई भी मिटिंग अटेंड न करूँ काली मैया की कसम उससे ये जाहिर हो जाएगा कि पाल्टी की तागत मुझ से है वो सबला से नहीं जिस उजला को तुम अबला समझ रहे हो बल्बद्र सिंग वो अब सबला होती जा रही है और वो अरे वो सबला होती जा रही है पर पूरी तरह हुई तो नहीं और काली मया की कसम मैं उसे अपने से ताकतवर होने भी नहीं दूँगा डारेक्ट आला कामान से मिलूँगा और कहूंगा तुम में एक यही बहुत बड़ी कमजोरी है बल भद्र सिंग बहुत जल्ब टैश में आकर भद्रता की हदे पार करते हुए अपने बल के मत में शेर की तरह से गरजने लगते हो अरे भाई ज़रा इसे सोचो यह सोचो कि पार्टी का प्रेजिडेंट बनने के बाद उसमें पार्टी के लिए कोई धोस पुफता काम किया है या नहीं इससे कोई काम तो करने दो फिर देखो वो जब भी कोई काम करेगी उसकी आलोषना करके मैज्श ऐसे खल्सावित करते हैं एक बार दो बार हर आदा करो, फिर देखो इसे आला कमान को अपनी गलती का एसास नहीं होता है, अ कैसे वो तुम्हें प्रदेश कमेटी का प्रेजड़न नहीं बनाते है, काली मय्या के कसम, काटे की बात का है आत्माराम, सानक के निती का गूर अध्यन किया है आत्माराम ने, इसलिए कब-कब तुम् उजला उजला क्या पात है? उजला, आज मैं बहुत कोश्य हूँ मैं अभी आती हूँ नहीं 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 तुम नीचे मता हूँ मैं उपर आरो अरे उजला, तुम सोच नहीं सकती हूँ मैं कितना कोश्य हूँ इंदर इंदर I am so happy today उजला क्या बात है? तुम मुझे सर्प्राइज देने वाली थी? लेकिन डॉक्तर गोश्य हूँ मुझे सब्रूच बता दिया तुम मा बनने वाली हो तुम मा बनोगी मैं पपा बनूँ में गुडिया एगी उजला क्या है तुम? इंदर मैं तुम से कुछ बात करना चाहती हूँ